Hello guys, कैसे हैं आप सब लोग, मुझे उमीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे Well, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ, कुल मिला के ऐसे 5 reasons के बारे में Which will make you think why you should buy Infinix GTbook laptop, gaming laptop Specifically मैं यहां पर RTX 4060 वाले variant की मैं बात करूँगा 3 reasons इसमें specific हैं दोस्तों और 2 reasons ऐसे हैं जो की Infinix in general के बारे में हैं ठीक है, क्योंकि मुझे अभी भी ऐसा लगता है कि Infinix को जो है आप बहुत ही कम आग रहे हैं आपको मैं बताऊंगा कि वो आखिर में कितनी ज्यादा बड़ी तोप है ठीक है, तो इससे कई न कई आपका perspective यहां पे जो है change होगा तो सबसे बहली बात आती है, यहां पे जो RTX 4060 वाला जो variant आप लोग को मिल रहा है वो 90 वाट का है, तो बहुत सारे लोग इसी बात से थोड़ा जो है push ले लेंगे कि नहीं भई 90 वाट का है, 140 वाट का नहीं है लेकिन आपको मैं real life का सिनारियो बताता हूं दोस्तों कि 140 वाट TGP value वाले जो है न, क्या लिखा रहता है, max 140 वाट ऐसा लिखा रहता है, तो even real life में 140 वाट वाला भी जादा से जादा 110, 115 तक जाता है, उससे उपर वो नहीं जाता है It is just like a car, ठीक है उसमें भले ही लिखा रहता है कि 200 की speed है लेकिन क्या उतना ही वो जाती है, means rarely आप उसको शायद से 150, 160 तक drive करते होंगे, that too just for the fraction of seconds तो same चीज़ यहाँ पर laptop में भी आपको देखने को मिलती है दोस्तो कि यह जो है न, 140 वाट लिखा रहता है, लेकिन वो ज्यादा तर टाइम जो real life time में होता है वो max to max 110 या फिर 115 तक जाता है, तो इसमें आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है full 90 वाट जो है आप लोग यहाँ पर utilize कर सकते हैं फिर उसके बाद बारी आती है दोस्तों कि बोलते हैं, काफी सारे लोगों मैंने बोलते वह सुनाए कि यहाँ पर motherboard पर जो है वो कुछ cost cutting कर रहे हैं देखिए ऐसा इरा नहीं है, ठीक है motherboard हर कोई दूसरे जगह से ही जो है लेके अपने laptop में यहाँ पर चड़ा रहा है यहाँ पर बात आती है दोस्तों, market में कुछ जगह बनाने की market में कुछ एक ऐसी well established जो है image बनाने की जिसकी वज़ा से लोग जो है उसको recognize करें आगे चलके वो और अच्छा से जो है थोड़ा बहुत cost premium में उसको बेच सकें तो इसके लिए क्या है, सबसे पहले लोग उसको खरीदें आप लोगों ने देखा होगा कि Google पे पहले कितना जाता cashback देता था अब देता है क्या, मुझे तो नहीं मिला, आपको मिला है तो मुझे comment section में बताओ तो same चीज यहाँ पर Infinix के साथ में हो रही है दोस्तों, वो जो है सस्ते laptop इसले launch कर रहा है, एकदम cost cutting, एकदम competitive price में आगे चलके बताओंगा कि वो ऐसा कर भी क्यों पा रहा है, ठीक है तो ताकि लोग उसको खरीदें, ठीक है, लोग उसको अच्छा से खरीदें यहाँ पे, लोगों का उसमें involvement हो, that is why they are doing it ठीक है, लोग खरीदेंगे भाई, तभी तो जानेंगे, तभी तो जो है दोस्तों, mouth to mouth public city होगी, सबसे जो best public city होती है दोस्तों, वो mouth to mouth public city होती है, ठीक है, आप भले ही कुछ भी लेने जाएं कि भाई, हाँ, Infinix का laptop अच्छा चल रहा है, it's very good तो इस कारण से, ऐसा नहीं है कि motherboard सस्ता वाला जड़ा रहेंगे लोग, नहीं उनको जरूरत है यहाँ पे customer base बनाने की, यहाँ ठीक है फिर उसके बाद आती है, दोस्तों, बारी, 32GB, 1TB देखो यार, दोनों ही जो चीज है ना, इन लोगों ने top class यहाँ पे दी हुई है 32GB DDR 5X RAM है, 1TB NVMe, PCI Gen 4 Storage आपको देखने को मिलता है कोई भी laptop इस price range में, with external graphic card, कोई नहीं दे रहा है यहाँ पे ठीक है, जो दे रहे हैं gaming laptop, इस segment के specifications, उनकी कीमत देखे आप लोग 2,00, 2,30,000, 3,00, इस range में आपको देखने को मिलती है तो बहुती बढ़िया काम किया है यहाँ पे Infinix ने, पता है दोस्तों, इसका impact आप लोग सूचिए इसका impact होगा बाकी दूसरी companies पे, बाकी दूसरी companies, Dell, Asus, Lenovo, HP, Falana, Dimka जो कि अभी तक 16GB, 1TB दे रही है, या फिर 16GB, 512GB दे रही है, उनके max to max जो है configuration में अब वो भी मजबूर हो जाएंगी 32,1TB वाली configuration देने में बाइदेवे मैं बता दू, Lenovo का, I think, IdeaPad Slim 5 Pro ऐसा करके कुछ जो है, वो भी laptop है तो उसमें क्या होता है, कि वो दे रहे हैं, 32,1TB दे रहे हैं, 1,8,000 रुपे में ठीक है, लेकिन graphic card उसमें नहीं है, ठीक है, तो जो भी Intel के आप लोगों को ARC graphic card मिलेंगे, उसी से काम आपको चलाना पड़ेगा, so that's an entire different thing यहां पर gaming laptop के हिसाब से कोई भी, आज के date में, इस cutting price point पे, इस graphic card के साथ में आपको 32,1TB का combination नहीं दे रहा है, and ऐसे gamer आप लोग जानते होंगे दोस्तों कि, चलिए, ठीक है, RAM 16GB वाली में भी खेला जा सकता है, ठीक है, लेकिन 1TB का storage काफी ज्यादा spacious हो जाता है, the reason being is, game फैलते है ठीक है, आप जितना ज्यादा high-end game खेलोगे, उतना ज्यादा जो है, पता चला, installation के वक्त 80GB का था, बात में खेलते खेलते वो 320GB का हो गया फिर उसके बाद बारी आती है दोस्तों, anti-glare display की, कोई भी laptop उठाके देखलो, gaming laptop specific के लिए मैं बात कर रहा हूँ, anti-glare coating कोई भी नहीं दे रहा है इक का दुक्का है, I think जो high-end वाले laptop से वहीं आपको दे रहा है, ठीक है, तो ये एक सबसे अच्छा positive point है दोस्तों, इस price point पर आपको anti-glare display देखने को यहाँ पे मिल रही है and क्योंकि मैं glossy display वाला laptop यूज करता हूँ दोस्तों, तो sometimes what happens कि, यार in fact, आपके bulb की lighting भी जो है आपको irritate करती है तो most of the time आपको जो है, आपका laptop, आपका जो light है, वो burn करनी पड़ती है, तो वो एक चीज है, जो कि वाकई में practically useful है, इसलिए मैंने उसको बता दिया फिर बात आती है दोस्तों, यहाँ पर transition holding को लेके, जी हाँ, transition holding जो की ideal, techno, infinix, इन सब के जो है product यहाँ पर बनाती है ठीक है, तो infinix भाई, एक तो पहली बात कोई ऐसे आंडू-पंडू आपका Indian brand नहीं है, एक Chinese manufacturer का brand है, देखिए Chinese भी है, manufacturer का brand है आप लोग मान के चलो दोस्तों, आप Lays के chips बनाते हो, ठीक है, आप Lays के packet distributor को supply करते हैं, फिर distributor जो है दुकानों में देते हैं, ऐसे दो-ती chain होती है, finally मैं वो दुकान में आता है, फिर उसकी कीमत बड़ी चड़ी होती है लेकिन कल को अगर Lays खुदी जो है decide कर ले कि नहीं भाई मैं खुदी दुकान खोलूंगा, Lays just मैंने general example बता है, हलाकि ऐसा नहीं होगा, कोई और example ले लेते हैं, मान के चलो आप कोई बर्फी बनाते हो, ठीक है, बर्फी बनाते हो, आप उसको supplier को देते हो, supplier दुकानदार क ठीक है, ठीक है, तो आकरी में उसकी कीमत बहुत ज़्यादा बड़ी चड़ी होती है, लेकिन, क्या हो दोस्तो, अगर, मान के चलो, आपने खुद डिसाइड किया, कि मैं बर्फी बनाता हूं, कलकुम मैं ही दुकान खोल के बैठ जाओंगा, company के सामने, तो आप थोड़ा स सस्ता दोगे, और आप पे विश्वास भी रहेगा, लोगों के, company से निकला हुआ है, सस्ता भी है, और अच्छा भी है, same thing is happening here with the Infinix, laptop, इनके स्मार्टफों, जो भी कुछ, आप लोग ले लें, ठीक है, आप लोग ने देखा होगा, techno, italian, सब के चीज़े कितनी सस्ती सस्ती आती है, अब जाके ये लोगों ने high-end वाले mobile जो है, बनाना चालू किये हुए है, ठीक है, तो इनके products दोस्तों इसले सस्ते हैं, कि भई, ये खुद ही बनाते हैं, इसले इन लोगों के products सस्ते हैं, हाला कि देखो, माल सब जगह से ले रहे हैं, लेकिन बना तो खुदी रह है, असेंबल तो खुदी कर रहे है, that is why cost जो है दोस्तों वहाँ पे काफी ज्यादा, ये लोग जो वो margin है, वो as it is customer को pass on कर रहे हैं, और सबसे बड़ी बात अभी तक इन लोगों ने offline में कदम रखा हुआ नहीं है, तो दो दो चीज़ें, एक तो खुद बना रहे हैं, उस यहाँ पे और ये खुद नहीं बना रहे होते, जैसे कि बागी दूसरी companies करती हैं, ठीक है, तो यही laptop आप लोगों को दोस्तों 1,20,000 रुपए के करीब जो है देखने को मिलता, एंड कहीं न कई दिमाग में रहता है, वही सस्ता है तो खराब है, ठीक है, एक general perception है और कुछ हत्ता को true भी है, ठीक है, कुछ हत्ता को true भी है कि यह जो है कि आखिरकार इतना सस्ता दे कैसे पा रहे हैं, तो यही कारण है कि यह सस्ता इसले दे पा रहे हैं, आपका क्या मानना है मुझे comment section में जरूर लिख कर बताएगे, मिलता हुमें आपसे अगले वीडियो में है